भाई मुझे एक बात समझ में नहीं आती है, चोचलेबाजी करने की ज़रूरत ही क्या है जब स्कूटी से तुम्हें कहीं जाना नहीं आना नहीं, हर चीज़ में तो तुम डरती हो। मतलब खाना बना रही हो उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाली हो, उसमें भी डालते से डरती हो कि फनी ने ज़बरदस्ती हाथ पकड़ के कहा हर चीज़ में डरती है, डाल ले डाल ले डाल ले, भला मेरा हाथ जल गया क्या? मतलब वो दिखा रहा है कि भाप से मैं क्या जल गया जो तू जल जाएगी इसलिए डर रही है। जो इतनी छोटी छोटी सी चीज़ों में जल डरती है, खाना नहीं बना सकती है, हर चीज़ में डरती है। अल्लाह मेरा कलेजा मुंह को आ गया था, अल्लाह मेरा दिल बाहर आ गया था, फनी ने हाथ छोड़ दिया। हर चीज़ में डरती हो तो तुम सीख लोगे और तुम्हें ज़रूरत ही क्या है सीखने की, लेकिन नहीं, तुम्हें ये चोचलेबाजी करनी है। हाँ भाई, इसको कंपटीशन करना है नाइन टू फाइव जॉब वाली लेडीज़ से, ये दिखाने के लिए कि देखो मैं कमा भी सकती हूँ, मैं नाइन टू फाइव वालों की तरह से इतनी मेहनत भी कर सकती हूँ, मैं अपने सास ससुर का ख्याल भी रख सकती हूँ, मैं स्कूटी भी चला सकती हूँ। और भाई मुझे इसका <laughs> कमेंट बॉक्स देख के तो सचमुच में इतनी हंसी आई है, उसमें भर भर के लोगों ने इतना बुरा भला कहा है कि वो देखना ही नहीं चाहते गुटखा किंग को इस व्लॉग में। फिर भी फ्रेंड मुझे लगी है भूख, मैं जा रहा हूँ खाना खाने, फ्रेंड मेरी अम्मा को हो गया है दांत में दर्द, हम जा रहे हैं डॉक्टर के लिए जाना, फ्रेंड मैं जा रहा हूँ नमाज पढ़ने के लिए। भाई एक फ्रेंड से बात करते हो या फ्रेंड से बात करते हो, पहले कहना सीख लो। और एक ने तो सचमुच में ऐसा कमेंट किया, मुझे हंसते हंसते मेरा म-, मतलब मुंह दुख गया कि मैंने तो अनसब्सक्राइब कर दिया। चार साल से मैं चालू को देखने के लिए व्लॉगिंग मतलब देखता था, व्लॉग देख रहा था चार साल से, लेकिन जब से गुटखा किंग ने टेक ओवर किया ना, जब से मैं अब तुम्हें अनसब्सक्राइब कर रहा हूँ, आज के बाद तुम्हारा व्लॉग ही नहीं देखूंगा। वाह चालू अपी वाह, क्या सौगात मिली है। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशंस आपको पहले ही मिल जाए। अल्लाह मेरी जो जान है ना वो यहाँ तक आ गई थी। जान निकलने से तुम्हें बड़ा डर लगता है, तो फिर भी तुम्हें सारे काम ही करने हैं, तो जान का तो ये भी नहीं पता कि तुम अब अगला कदम उठा पाओगी क्या नहीं उठा पाओगी। अल्लाह ताला कब रूह कब्ज कर ले किसी को भी नहीं पता। पर ये बात तो है भाई, तुम डरती बहुत हो, हर चीज़ में डरती हो, और फिर तुम्हें चोचलेबाजी करके करके भी दिखाना, और फिर भी किसी का दिल दुखाने से बाज नहीं आते हो। दिल दुखाने वाली बात यह है कि उसको कैसा लग रहा होगा वो कमेंट पढ़ के, जो इसके घटिया और घटिया सोच वाले subscriber जाकर उसको कमेंट कर रहे हैं डॉक्टर सुंबुल को कि उसकी चालू की नकल करना बंद करो, चालू को कॉपी करना बंद करो, अपना ओरिजिनल कंटेंट लेकर आओ। भाई वो चालू की कॉपी नहीं कर रही है, चालू उसकी कॉपी कर रही है इंग्लिश बोलने की, क्योंकि पढ़ी लिखी तो है नहीं चालू। और बार बार सब ये कह रहे हैं कितनी बेइज्जती हुई, इससे ज़्यादा बेइज्जती और क्या हो सकती है कि उसके घर गई और वही नहीं मिली, उन्होंने व्लॉग में भी नहीं लिया, तेरे को हाय हेलो भी नहीं करा, तेरे को जो है मिले तक नहीं उनसे। मतलब शर्म आनी चाहिए। जैसे चालू है ना वैसे ही उसके subscriber भी हैं, बेसोच समझ के कुछ भी भोंक देते हैं। और मैं तब भी यही कहा था, मैं अभी भी यही कहूँगी, अगर सुंबुल तक मेरा ये व्लॉग पहुँच रहा है, पॉडकास्ट पहुँच रहा है, तो आपने बहुत बड़ी गलती की थी जब आपको पता था कि आपके अंदर के रिश्ते इतने अच्छे नहीं हैं और आपके साथ पहले भी ऐसी कोई चीज़ हो चुकी है, तो आपको ऐसे नहीं जाना चाहिए था। डेफिनेटली आप अपने, मैंने ये नहीं कह रही कि आप अपने बड़े पापा बड़ी मम्मी से नहीं मिलो जब वो मुंबई में आए हैं, बट आपको उनको अपने घर बुला लेना चाहिए था रिस्पेक्ट के साथ, विद ड्यू रिस्पेक्ट आपको दावत करने के लिए अपने घर बुलाते और पूरा दिन वहाँ पर इनको रखते। और देखने वाली बात ये थी कि ये चालू और डब्बा वहाँ पर आते और आप उनको बड़े ही आराम से अपना ब्लॉग को पूरा करते। बट एनीवे, अब जो हो गया सो हो गया है, लेकिन अब जो लोग जा जा के उसको कमेंट कर रहे हैं, जिस तरह के उसको टीज करने वाले कमेंट कर रहे हैं, वो मुझे देखकर बिल्कुल भी नहीं अच्छा लग रहा। लेकिन चालू को ऐसी चीज़ों में बहुत मज़ा आता है और इस मज़े के लिए तो इसने ये सारे कांड किए। उसको पता है कि ये मेरे घर पर आई है अम्मा पापा से मिलने के लिए, मैं नहीं मिलूंगी और ये व्लॉग भी बनाएगी, अपलोड भी करेगी, तो पब्लिक अपने आप ही क्या कहेगी, क्योंकि सबके कमेंट बॉक्स पर नज़र रखती है। अम्मी फनी ने हैंडल छोड़ दिया था, ऐसा लग रहा था कि गाड़ी में जाके भिड़ जाऊंगी। सीख जाऊंगी बेटा, कोई बात नहीं, सीख जाऊंगी। हाँ दुआ करो मैं सीख जाऊंगी। दुआ करने से सीख जाते हैं क्या? <laughs> ये प्रैक्टिस करने से सीख जाते हैं। अब तुम्हें हर चीज़ के लिए दुआ चाहिए, कल को तुम्हारे पोटी नहीं आएगी तो तुम उसके लिए भी कहोगे अम्मी दुआ करो कि मेरी पोटी आ जाए। हद है भाई। मैं पिछले बारह साल से स्कूटी चला रही हूँ, मेरी बेटी पिछले चार साल से स्कूटी चला रही है और मेरा बेटा पिछले छः साल से स्कूटी चला रहा है। मतलब हम लोग इतने चला रहे हैं। चलो अब तो हमारा तो चलो सबके डी एल भी बन गए हैं, मतलब मेरा तो खैर ऑब्वियस बन ही जाएगा, बनवाया नहीं था मैंने, वो एक अलग बात है, लेकिन हाँ अब बन गया है। बेटी का भी अब वैलिड हो गया है तो उसका भी बन गया है, लर्निंग ही बना है अभी, बेटे का भी बन गया है। बट मेरा भांजा है ना जो कि ग्यारह बारह साल का है, उसको बड़ा शौक लग रहा है, तो जैसे उसकी उसकी मम्मी से आंख बचती है ना, वो चाबी ले जाता है और वो खूब दौड़ाता है। दिल्ली का है भाई, दिल्ली के तो लड़के बस क्या कहो, अपने आप ही स्कूटी बाइक गाड़ी सब कुछ अपने आप सीख लेते हैं, उनको किसी की ज़रूरत नहीं होती है। बट अभी वो मना करती है मेरी सिस्टर कि नहीं अभी नहीं चलाना चाहिए क्योंकि छोटे हो, कल को खुदा ना खास्ता लग जाए, कोई बात हो जाए। लेकिन वो इतनी तेज़ी से और इतनी बढ़िया तरीके से चलाता है, बिना डरे हुए, बिना निडर हुए। बस सब चीज़ का ना एक चीज़ का हवा जो ना इनकी फैमिली ने बनाया हुआ है। अब जैसे कि वो अट्ठारह साल का है लड़का, क्योंकि जब वो नाइनटीन की हो गई है तो डेफिनेटली वो अट्ठारह का तो हो ही गया होगा, अट्ठारह का नहीं हुआ होगा तो चलो सत्रह साल का होगा। लेकिन फिर भी देखो उसने हिम्मत दिखा के जब चला ली तो उसके लिए कितनी खुश होती, हो भैया ने चला ली, ओ नान ने चला ली। हद है भाई, इतना बड़ा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, मगर इनके लिए सारी चीजें रॉकेट साइंस है भाई। फनी नान ने अकेले चला ली फनी, देखना ना देख लेना, मैं तुम्हें एक हफ्ते के अंदर पूरी की पूरी स्कूटी चलाना सिखा दूंगा। मतलब उसको भी एम्बेरसिंग हुई कि तुझसे छोटा होके वो पहली बार बैठा और उसने चला ली और तू डर रही है। तो अब तो ये व्लॉग बन गया है, शर्मिंदगी वाली बात है, लोग कहेंगे चालू को ये भी नहीं आता, चालू ने इतनी भी हिम्मत नहीं की, तो अब मैं तुम्हें सिखा दूंगा। ऐसा लग रहा था जैसे दिल बाहर आ जाएगा मुंह से, तो कहता है आज तुम्हारा दिल ही तो बाहर करना है। भाई पूरे व्लॉग में ना आप ध्यान से देखना, क्या भर भर के गीला गीले मखमल में जूते लपेट लपेट के फनी ने मारे हैं इसको चालू को। चालू को यकीन नहीं हो रहा, कहती है पहले भी चला चुके हो तुम नान, पहले भी तुम चला चुके हैं, गॉड प्रॉमिस। भाई अल्लाह की कसम, माँ बाप की कसम, अम्मा कसम, तो ये ऐसे खा लेते हैं जैसे च्युइंगम खा रहे हो, खाना खा रहे हो, चॉकलेट खा रहे हो। इन लोगों को इतनी तमीज़ किसी ने नहीं सिखाई कि कसम खाना कितना बड़ा गुनाह है, किसी की भी नहीं खानी चाहिए, ना अल्लाह की खानी चाहिए, ना अपने माँ बाप की, किसी की भी नहीं खानी चाहिए। किसी को यकीन करना है तो ठीक, नहीं करना है तो ठीक, बट कसम तो बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। अम्मी बिहान को शाबाशी दो, उसने फर्स्ट टाइम में चला ली।
मैं नहीं दूंगी शाबाशी। मतलब वो इसलिए करना चाह रही है कि मैं अभी इसको चलाने नहीं दूंगी, वो ये कहना चाह रही हैं। और भाई पूरा खानदान फिर से गाड़ी में बैठ के भर के अपने सास को घर छोड़ के फिर चल दिए घुमक्कड़ घूमने के लिए, वो भी रात को। और अगले दिन अब निकल पड़ी है कहाँ पर, फिर वापस से पिज़्ज़ा के कॉलेज जाने के लिए, क्योंकि उसके कोचिंग और कॉलेज में बात करने है, फॉर्म भरनी है, इसलिए निकल पड़ी है ऑटो से। और दांत में दर्द हो क्योंकि रात को दावत करी है, केयर कुछ करी नहीं है, तो फिर भाई अगला दिन फिर से आ गया अम्मी को वापस से डेंटिस्ट के यहाँ ले जाने के लिए, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा दर्द हो। डेफिनेटली होगा भाई, दूध की चीज़ खाई है, चिकन मटन खाया है, मिर्च मसाले स्पाइसेस खाए हैं, चबा के खाई है चीज़ें। इवन ये कहते हैं कि उस दाढ़ से भी आपको कुछ टाइम तक नहीं खाना चाहिए, कुछ दिनों तक नहीं खाना चाहिए जिसमें आपने रूट कनाल कराया है, और सेमी लिक्विड चीज़ें खानी चाहिए और बादी चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं तो मम्मी को लेकर चला गया था गाड़ी से और चालू चली गई थी ऑटो से। अब वो उसके फॉर्म भरने के लिए गया, मैंने मम्मी को घर छोड़ दिया। अब मैं जा रहा हूँ उसको पिक करने के लिए, वरना उसका मुंह फूल जाएगा और वो मोटी मोटी सी आंखों से मुझे खा जाएगी। क्योंकि जाना है डॉक्टर के पास, वो मेरा वेट कर रही है, वो कह रही है कि नहीं मैं ऑटो से चली जाऊँगी, अगर डॉक्टर नहीं मिला तो फिर मेरी खैर नहीं है। और हुआ भी यही, इसने पूरा टाइम निकाल दिया। तो भाई उसने भर भर के सुनाया होगा उसको, उसका थोबड़ा बता रहा था कि वो कितनी नाराज़ है इससे, कितनी गुस्से का। अगर व्लॉग शूट नहीं हो रहा होता तो ना जाने, और हो सकता है भाई व्लॉग के बाद भी ना जाने कितनी लड़ी हो। तो फ्रेंड्स मैं जा रहा हूँ वहाँ पे, सबकी तबीयत ख़राब है, ओपनिंग भी सर पे, मतलब दोनों मियाँ बीबी बस भर भर के रोने पे ही लगे पड़े थे। भाई तुम किसी का दिल दुखाओगे तो अल्लाह को बुरा नहीं लगेगा क्या चीज़? ये कर्मा है, कर्मा, इस ये कहते हैं ना लौट कर आता है। तुमने क्या दिखाया, बड़प्पन दिखाया, क्या दिखाया तुमने? तुम किसी के मौत ज़िंदगी को नहीं समझते, किसी के लिए दुआओं की दरख्वास्त नहीं करते, तुम किसी को अपना नहीं समझते, किसी की रिस्पेक्ट नहीं करते, सिर्फ अपना अपना मैं मैं मैं। सिर्फ अगर ज़िंदगी में सिर्फ मैं मैं रह जाएगी तो ये दुनिया चल पाएगी क्या? एक दूसरे के बिना ये दुनिया बिल्कुल नहीं चल पाती, एक दूसरे की ज़रूरत होती है हर कदम कदम पर। पर इनको तो बस ये लगता है हम बस अपने लिए काफ़ी हैं। और ऊपर से फिर हर टाइम रोना बिगोना, भाई कभी अल्लाह का शुक्रिया भी अदा कर लिया करो कि उतना कुछ तुम लोगों को नवाजा है, घर बैठे तुम कुछ नहीं करो, आंधी आए, बारिश आए, मैं आए, सर्दी आए, गर्मी आए, तुम्हें घर से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है और तुम घर बैठे पैसा खर्च करके वो सारी चीज़ें अचीव कर सकते हो जो एक हर इंसान नहीं कर सकता, जिसको मेहनत के लिए बरसात में भी जाना पड़ता है, ठंड में भी जाना पड़ता है, गर्मी में भी जाना पड़ता है। जब वो चार पैसे कमा के लाएगा तब वो अपनी फैमिली को खिला पाएगा। और तुम्हें अल्लाह ताला ने इतना कुछ दिया है, लेकिन उसके बावजूद भी तुम्हारी रोना ही बंद नहीं होता है। तो एक बुके ले लिया है पहले ही, क्योंकि पता है ना एकदम से मुंह फुला लेगी, नाराज़ हो जाएगी, इतने लेट क्यों हो गई, अब नहीं मिलेगी डॉक्टर। और हुआ भी यही कि डॉक्टर मिली नहीं, तो भाई अब तो मनाना ही पड़ेगा। मैंने सोचा डॉक्टर के पास जाए तो अच्छी वाली वाइब भी तो होनी चाहिए, इसलिए वाइब का मतलब भी पता है वैसे बाय the way. Doctor तो फ्रेंड्स नहीं मिली, लेकिन फिर हम यहाँ बहुत अच्छा नज़ारा देखने के लिए आ गए थे यहाँ पे बीच पे। डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर नहीं मिली, उनकी अर्जेंट डिलीवरी आ गई थी, वो चले गए थे। फिर एक और काम के लिए गए थे, वो भी नहीं हो पाए। तो आज फ्रेंड्स कुछ भी अच्छा नहीं हो पा रहा है। फिर रोना धोना शुरू कर दिया। हर टाइम मनहूसियत फैला कर रहोगी तो कौन सा काम कौन सा अच्छा हो जाएगा कभी। चलते हैं, हमें रेस्टोरेंट के लिए एक पीसी की ज़रूरत है। अब पीसी भी लेगी, फ्रीज़र भी लेगी, डीप फ्रीज़र भी लेगी, अब तो सारी चीज़ें लेगी। अब ये भी तो बता दो वो पीसी यूज़ कौन करेगा, फनी यूज़ करेगा या फिर किसी और को रखोगे वहाँ पर भी काउंटर पे? फ्रेंड जैसे मेकअप की शॉप पे लगता है ना, ये भी ले लो ये भी ले लो, ऐसे इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे आके लगता है ये भी ले लो ये भी लो, ज़बरदस्ती की। मैंने कहा ना ये मॉल जाएगी या कहीं पर भी जाएगी ना, हर चीज़ इसको छू कर देखनी है, खोल कर देखनी है, इतरा इतरा कर व्लॉगिंग के लिए उसको दिखाना है, चाहे वो इसकी ज़रूरत हो या ना हो, चाहे इसको लेना हो या नहीं लेना हो। फ्रिज खोल खोल के देख रही है कितना बड़ा फ्रिज है फ्रेंड, ये ले ले। फनी कहता है ले लो, रखोगी कहाँ, घर कहाँ है इतना बड़ा। तो अब तुम्हें रियलाइज़ हो रहा है कि जब तुमने घर बनवाया था तो कितनी छोटी किचन बनवाई थी। थ्री बी एच के करने को किसने कहा था उसको, टू बी एच के कर लेते और किचन बड़ी कर लेते, बेडरूम बड़ा कर लेते। कितना चूहिया सा वो बेडरूम है, बेड के साइज भी बहुत छोटे छोटे हैं। छोटा सा फ्रिज देख के देखो, फिर इसकी हाइट के ऊपर इसने टोंड मारा, ये यानी कि इस व्लॉग का दूसरा तीसरा टोंड है ये। कहते हैं तुम्हारी हाइट का फ्रिज है ये, मतलब वो गिटकी सी है ना, तो ऐसे ही वो छोटा सा फ्रिज है, तो कहता है तुम्हारी हाइट का फ्रिज है। कहती कितना अच्छा फ्रिज है, ले ले, तो कहता है हाँ ले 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 ले। हर चीज़ को तो ऐसे कहता है भाई फनी, जैसे उसको जो ना पैसा ऊपर से बरस रहा है। हाँ इसके लिए तो भाई ऊपर से ही बरस रहा है, क्योंकि इसकी बीवी ज़्यादा बिना मेहनत के घर बैठे एक अपने भाई बहन की, मतलब भाई भाभी के फेम से इसने बड़े आराम से इतना अचीव कर लिया कि अब घर बैठ के खा रही है आराम से, जो चाहती है उसको मिनटों सेकंडों में ख़रीद लेती है। तो कहता है ले ले, उस वाले को किसी को गिफ्ट कर देंगे। ओह my God, मतलब वो जो अभी नया फ्रिज लिया है उसको ये गिफ्ट कर देगा किसी को। वाह, देखा दानवीर करम बन रहा है। तो फ्रेंड्स अब हो जाते हैं रेडी और हम जो है ना फोटो क्लिक कर लेते हैं। ये आउटफिट मैंने इसलिए पहनी क्योंकि मुझे इसमें कोलैबोरेशन करना है, ये मुझे इंस्टाग्राम से आई है तो मुझे इसके लिए स्टोरी बनानी है। और अब मैं मेकअप वेकअप कर लेती हूँ, और काम तो कोई बात नहीं, काम मुझे थोड़ा ना करना भाई, मैं जब कमाती हूँ तो मैं क्यों ले, और फिर मैं हेल्पर को इसलिए तो लेकर आई हूँ जिससे कि मुझे काम ना करना पड़े, और मुझे तो भाई अपने फ़ोटो शूट करने हैं। और भाई साहब फनी ने क्या मौके पर चौका मारा है। बाहर जा रहे हैं तो हमने सोचा कोई अच्छी लोकेशन मिलेगी तो वहाँ पर फोटो क्लिक कर लेंगे, और तुम तो बिना मेकअप के निकली थी तो बिना मेकअप के तुम फोटो कैसे लेती। लेकिन चलो सोचा था कि कहीं मिलेगी, लेकिन हमें कोई लोकेशन अच्छी मिली नहीं, आज कोई भी काम अच्छा नहीं हो पाया फ्रेंड्स, आज सारा दिन बेकार गया। कभी कभी ऐसा होता है ना कोई दिन के कोई भी काम अच्छा नहीं हो पाता। अगर तुम इसी तरह से ज़िंदगी भर रोती रहोगी ना तो ज़िंदगी भर कोई काम अच्छा नहीं होगा, क्योंकि जब आप मनहूसियत पहले ही फैला लेते हो ना तो वाकई में फिर वो जो है ना नेगेटिविटी ही फैल जाती है। फिर तो नेगेटिविटी फैलाती है ये खुद, और लोग हमें कहते हैं कि हम नेगेटिविटी स्प्रेड करते हैं। नहीं बाबा, ये खुद नेगेटिविटी फैलाती है। भी अच्छा नहीं हो रहा है आज तो, कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, ये कह कह के पूरा दिन इसने जो है ना बिल्कुल ख़राब कर दिया अपना। फालतू का सवाल पूछने के लिए इसने पूरा व्लॉग खींच लिया, और लोग भी एकदम पागल है, पता है वेले बैठे रहते हैं कि, कि इसको सजेशन दे रहे हैं। और ये जो कहते हैं, कईयों ने तो भाई ये भी कहा कि फालतू के सवाल पूछने की बजाय ये दूसरों को उल्टा सीधा उल जलूल से सवाल में फंसाने की बजाय अच्छे किसी इंजीनियर को बुलाओ और उससे जाके चेकअप कराओ अपने एसी का। पर नहीं, चिप चिप हो रहा है फ्रेंड्स, ये हो रहा है फ्रेंड्स, पर्दा गीला हो रहा है, दीवार गीली हो रही है।
हद है भाई, हर चीज़ का सवाल जवाब जो ना ऑडियंस से पूछने बैठ जाती है, क्योंकि इसको भी बहुत अच्छी तरीके से पता है कि मेरी ऑडियंस कितनी बेवकूफ़ है और कितनी खाली बैठी है। और देखो जहाँ ये दिखा रही है ना कि पूरा कमरा ब्लर ब्लर हो जाता है, पूरा शीशा जो है ना फॉग से ऐसा हो जाता है, फर्श चिपचिपा हो जाता है, वहाँ पीछे देखो कितने सारे कपड़े इसने लाइन से लगा के रखे हुए हैं। मतलब इतना फैलावा मचा के रखती है ना ये हर चीज़ का। इसने उठा तो लिए वो सारी चीज़ें, लेकिन लाइन बना के वहाँ बैठने तक की जगह नहीं छोड़ी है इसने। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है। इसकी वजह से हर चीज़ में ना बड़ी सीत सीत सी हो रही है। सीत सीत सी तो अपने आप ही होगी, गंदी तुम रहती हो, अनहाइजीनिक तुम रहती हो, नहाती तुम नहीं हो, पसीने की स्मेल तुम में आती है, दुनिया भर का अगर दिन भर एसी चला के रखोगी, कमरे को वेंटिलेट नहीं करोगी तो डेफिनेटली ये प्रॉब्लम तो आएगी। और दूसरी बात ये क्यों बोल रही हो कि बरसात का मौसम चल रहा है, ह्यूमिडिटी का मौसम चल रहा है, और इतनी तो अकल होनी चाहिए कि हर एसी में एक मोड होता है जो कि मानसून का मोड होता है, उसको आप उसमें डाल कर रखिए तो ये प्रॉब्लम नहीं आती है, क्योंकि वो अपने आप ही जो अंदर का और बाहर का जो इन्वायरमेंट है ना उसको एडजस्ट कर लेता है। जब तक मैं रेडी होती हूँ मैं तुम्हें काम दे देती हूँ कि मुझे कमेंट करके बताओ कि ये क्यों हो रहा है। अच्छा भाई, रेडी होके कमाओ लाखों करोड़ों तुम रुपए और जवाब दे भोली भाली सी जनता, और हाँ बेवकूफ़ जनता। तुम्हारे लिए सरप्राइज है एक। क्या सरप्राइज है? सब्जी आ गई है, खाना हम लोग बनाएंगे। तो देखो भाई अभी तो ये खाना खुद बना रहा था, जो कि काम का ना काज का, दुश्मन अनाज का। पहले ये खाना खुद बनाने वाला था, फिर सारा खाना किसे कहती है कि चालू तू सारा खाना बना, और वो चालू भी नहीं बनाएगी। जब भाई फनी नहीं बनाएगा, जब उसने कहा था कि मैं बनाऊंगा, उसने चालू को सौंपा तो चालू भी नहीं बनाएगी, क्योंकि उसको अपना फ़ोटो शूट कराना है मेकअप वेकअप करके। तो बच्चा कौन? बेचारी हेल्पर और बेचारी अम्मा। बेचारी अम्मा के दांत में दर्द भी है, आज ही तो उसको सुबह डॉक्टर के दिखा के लेकर आई क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा दर्द है, और उन्हीं अम्मा से बैठ के ये करेले छिलवा रही है। शर्म तो इसको बिल्कुल भी नहीं है, ना बेटे को है ना बहू को है। और फिर वो फट से कहता है कृष्णा लौकी का हलवा, तो कहता है लौकी का हलवा नहीं भैया, तुम बनाओगे लौकी का हलवा। कैसे उसे उंगली कर करके <laughs> बोल रहा है, देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है, बड़ा लाट साहब बन के कहता है तुम बनाओगी लौकी का हलवा। अब क्योंकि भाई उसमें जो है टाइम लगता है, पहले लौकी को घिसो, फिर भूनो, फिर उसमें मावा डालो, फिर उसमें हलवा तैयार करो, तो थोड़ा सा टाइम तो लगता है, टाइम कंज्यूमिंग तो है ही। लेकिन चालू तो चालू है, अपना काम छोड़ के मेकअप वेकअप करके फ़ोटो शूट करा के भाई साहब फिर वो हलवा बनाए, ना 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 ना, ऐसे मैं नहीं करूँगी। तो उसने आसान काम चूज़ किया, उसने तहरी बनाना शुरू किया, और वो भी ये नहीं पता कि जो तहरी ये बना रही है वो उसकी सास के लिए ठीक भी है कि नहीं है, क्योंकि चावल बादी वाली चीज़ तो सबसे पहले मना करते हैं। इसको इतनी शर्म नहीं आ रही है कि ये सुबह डॉक्टर को दिखा कर आया है, फिर भी कम से कम ये कहे कि अम्मा के लिए कोई ऐसी चीज़ें बना दो जो कि वो बड़े आराम से खा ले और उनकी टूथ में प्रॉब्लम भी ना हो। सब चालू किलस गई। जब उसको कहा ना कि तुम ये बनाओ हलवा बनाओ, चालू किलस गई। किलस के कहती है रहने दो मैं सब कुछ खुद ही बना लूंगी, पहले मेरी फोटो क्लिक हो जाने दो।
से कह रहा है करेले बस तुम छील दो, सब्जी मत बनाइयो आज। तो कहती है अच्छा भाई तुम करेले भी क्यों छिलवा रहे हो उनसे, वो फ़ोटो क्लिक करवा लेगी, करेले छील लेगी। करेले बनाना सीख सकती है तो करेले छील कर काटना नहीं सीख सकती है। उनको आराम करने दो, तुम्हारे घर आई हैं वो, दांत में भी दर्द है, परेशान है, बीमार है, तो कम से कम उनको रेस्ट ही करने दो। अपने घर पर भी काम करवा रहे हो उनसे, और वो भी जब जब एक हाउस हेल्प भी है और चालू हस्त पुष्ट बहू भी है घर में। और वैसे भी भले ही चाहे ससुराल में करे ना करे, यहाँ तो ये खाना बनाती ही है ना, फनी के लिए तो फटाफट बना बना के दिखा देती है। हाथ नहीं चलते तो ससुराल की किचन में नहीं चलते हैं। अम्मा मुझे करेले बनाना सिखा देना, तो पहला स्टेप करेले बनाने से पहले करेले काटने का आता ना, वो काटना क्यों नहीं सीख रही हो भाई? आज चालू बना रही है तुम्हारे लिए तहरी और क्या लौकी का हलवा। कहती नहीं मैं तहरी बना लूंगी। भाई साहब अपनी सास के मुंह पे मना कर दिया कि नहीं लौकी का हलवा नहीं, मैं मैं तहरी बनाऊंगी। और जब वो कह रहा है ना शालू बना रही है तुम्हारे लिए तहरी और बोला, तो चालू की आंखें बड़ी बड़ी हो गई। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया कि भाई ये मेरे सर पे दो चार काम में मत सौंप देना। तो हलवे को छोड़ के कहती है कि नहीं नहीं बस तहरी बना लेंगे। एंड बाय the way उसको तहरी नहीं बोलते, तहरी बोलते हैं। और फिर चालू से कहता है तहरी तुम बना दो और करेला हम बना देंगे। जब तो कह दिया हम बना देंगे, और फिर वो काम भी चालू के ऊपर ही डाल दिया। और जो भाई ऑडियंस ने भर भर के उसको सुनाया है कि ऐसा हो गया है, एरोगेंट हो गया है, शर्म नहीं आती है, सारा काम बीवी से कमाती कमाती भी वही है, काम भी उससे करवाता है, हेल्प भी नहीं कर रहा है। और भाई साहब फिर वो मौका आता है जब वो बैठ के उनकी हाउस हेल्प और उनकी अम्मी तो करेले छील रही होती हैं और उसको फ़ोटो शूट कराना होता है, तो भाई बड़ी शर्म आ रही है, जैसे कितनी शर्मीली बहू है। जब शर्म नहीं आई थी जब उन्हीं के चौखट पे खड़े होकर पुड़िया वाली धमकी देकर शादी के लिए राजी करवाया था उनको, अब इसको फोटो क्लिक कराते हुए व्लॉग बनाते हुए शर्म आ रही है अपने सास ससुर से। वाह दोगले इंसान। फुकसाना बाजी कहती है शर्माओ मत, खींचो खींचो, हम अपना काम कर रहे हैं, आप अपना काम करो। फुकसाना बाजी बहुत अच्छी तरीके से समझ गई है एक्चुअली मेरी भाभी क्या है, क्या करती है, क्या काम है उसका, उससे कैसे पैसे वो सब कुछ कमाती है। हो सकता है भाई बहुत जल्दी ही ये परमानेंट उनको यहाँ पर रख ले, क्योंकि अम्मा को तो और भी मिल जाएगी काम में, काम करने के लिए गांव में। गांव में एक और है ही जो उनके साथ काम करती है, लेकिन फ़िलहाल तो चालू को चाहिए। अब भाई जब जब चालू वहाँ जाएगी तो अब तब तब अपने साथ ले जाएगी फुकसाना बाजी को, और जब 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 चालू यहाँ रहेगी तो चालू बेफिक्र हो जाएगी, क्योंकि फुकसाना बाजी एक ही नहीं इसके सारे काम सॉर्ट आउट कर देगी। ताने मार मार के कह रहे ऐसी बहू मिली है कि देख लो वो फोटो खिंचा रही है और सास काम कर रही है। भाई क्या भर भर के उसने अपनी भड़ास निकाली है अपनी माँ के सामने। काम है मेरा, शौक में नहीं कर रही हूँ, ये मेरा काम है। और भाई फुकसाना बाजी पूरी चापलूसी में लग रही है, नहीं तो अच्छी बहू तो मिली है, काम काम भी करती है और खाना बना के भी खिलाती है। बार बार अपनी अम्मा से, अम्मी कैसी बहू मिली है, अम्मी सही तो मिली है, अच्छी बहू है, बहू बहुत प्यारी है हमारी। भाई अब अम्मा को भी पता है व्लॉग शूट हो रहा है, तो भाई मैं क्या कहूँगी, चापलूसी तो मुझे करनी पड़ेगी, चाहे भले ही उसके कितने भी कर्म कांड क्यों ना हो। अम्मा के सामने ऐसे ऑकवर्ड क्यों फील करा रहे थे, कह रहे यही तो काम है मेरा ऑकवर्ड फील कराना। ओह my God, क्या हो क्या गया आज, क्या खा लिया क्या था। मैं ये कहना चाह रही हूँ आज ऐसा कौन सा नाश्ते में कुछ घोल कर खिला दिया था जो अंदर से सच्चाई पे सच्चाई बाहर निकल रही है। और फोटोशूट हो गया फ्रेंड। जब लाइटिंग अच्छी होती है ना तो ये कुछ भी बेस वेस लगाने की जरूरत नहीं होती। कितना झूठ बोल रही है भाई। इसके एक गाल पे तिल है, एक नाक के पास तिल है, एक होठ के पास तिल है, इसके इसके तीन चार तिल है मुंह पे। लेकिन अब देखो फेस में सिर्फ एक तिल चमक रहा है जो कि बड़ा है और थोड़ा सा ज़्यादा डार्क है, वही तिल चमक रहा है। उसके अलावा जो हल्के तिल है ना वो सारे छुपा दिए इसने, क्योंकि डेफिनेटली इसने बेस लगा रखा है। और झूठ तो क्या भर भर के झूठ बोलती है झूठी। देखो जरा एक स्क्रीनशॉट लगाया है, कहती है कुछ भी नहीं लगाया था, बस ये सूट से मैचिंग ना पिंक पिंक सी हो जाएगा इसलिए डार्क लिपस्टिक लगा ली थी। फिर गालों पे से क्या छूट आ रही थी, जो गाल बंदर जैसे कर रखे हैं इतना लाल लाल से करके, उस पर भी तो कुछ लगाया था, वो भी तो बताना चाहिए था ना। अब पिज़्ज़ा आ गई है अपनी फरमाइश लेके कि कपड़े लेकर आने हैं मॉल से, और अब मैं ये पहले जैसे कपड़े झोला छाप कपड़े नहीं पहनूंगी। अब वो अपने मुंह से कह रही है कि मैं ये झोला छाप कपड़े नहीं पहनूंगी, ढीले ढीले से जो बुरे लगते हैं। अच्छा भाई, कमेंट पढ़ पढ़ के अब तुम्हें समझ में आने लगा कि लोग तुम्हें क्या क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, किस तरह से बोल रहे हैं कि झोला छाप कपड़े पहनती हो, वैसे पहनती हो। अब समझ में आए, देर आए दुरुस्त आए, एटलीस्ट अब अब उसको कम से कम एहसास तो हो रहा है कि मुझे क्या पहनना चाहिए और क्या करना चाहिए। अच्छा हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है ना कि अभी हम जो है ना ग्रैंड सेलिब्रेशन करने वाले हैं, तो उसके लिए सबको कपड़े लगेंगे, हम थीम बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। तो वो अपनी फरमाइश लेकर आ गई है कि मुझे एक्चुअली क्या लेना है, तो वो डिसाइड करके कुछ रेफरेंस लेकर आ गई होगी कि ये दिलाने हैं वो दिलाने हैं। कह रही है इतना बड़ा तो कुछ नहीं करा क्योंकि अल्लाह से बड़ा कोई नहीं होता, तुम तुम तो इतनी बड़ी हो। हमारी ओपनिंग होने वाली है, हम आप सबको डेट बताएंगे और हम क्या बताएंगे, हम सब जगह भी बताएंगे, एड्रेस भी बताएंगे, और ग्रैंड ओपनिंग होनी चाहिए। <laughs> मतलब ये चाह रही है कि जितने भी subscriber है वो सब वहाँ पे आ जाना, तो भाई सारे के सारे पहुँच जाना, एटलीस्ट आपको वहाँ पर उनके होटल का खाना चखने को मिलेगा। ग्रैंड ओपनिंग होनी चाहिए ना, तो भाई सब चले जाना। जितने भी मेरे subscriber सब सुन रहे हैं तो प्लीज़ जो वहीं से है, लोकल है, जा सकते हैं तो प्लीज़ चले जाइएगा और देखिएगा कि ये जो बड़ी बड़ी बातें वड़ा पाव खाते हैं, ये सही में इन्होंने जो है शेफ़ अच्छे रखे हुए हैं, खाना अच्छा है, इन्वायरमेंट अच्छा है कि नहीं है, या जैसे भी हो अपनी आंखों से देखिएगा। थोड़ा सा ग्रैंड ओपनिंग होनी चाहिए, थोड़ी सी। अब इसका क्या मतलब है, ग्रैंड ओपनिंग भी होनी चाहिए और थोड़ी सी भी होनी चाहिए। तो ये बताइए चाहिए कि नहीं चाहिए, मतलब पब्लिक आए या ना आए। अल्लाह को ना बड़ी बातें करने वाले इंसान पसंद नहीं है, और तुम तो बड़ी बड़ी बातें करते हो, हमारा लेवल यहाँ है यहाँ है, और वो तुम्हारा जो कुछ नहीं करता, जो अपने पैसे से आज तक तुम्हें एक फूल तक खरीद कर नहीं दिया, वो इतनी बड़ी बड़ी बातें करता है, कभी उसको रोका है? तो उसमें पिज़्ज़ा को क्या पहनना है, क्या कलर थीम रखें कि ना रखें। लेकिन अब इनकी मंडली से भाई वो नान गायब हो गया, सिर्फ अब पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा ही रह गया है। तो बस ये पिज़्ज़ा के साथ ही सेटिस्फाइड हो जाती है अपनी सारी की सारी जो है ना वो करके प्लानिंग करके। पहले तो तिगड़ी रहती थी इनकी, तीन की तिगड़ी रहती थी, अब तीन की तिगड़ी टूट गई है, अब ये दो रह गए हैं। और कभी कभी जो है फ़नी चालू जो है वो मिलकर तीन लोग हो जाते हैं। हर बार मेरा पैटर्न वही रहता है। मैंने सोच लिया कि मुझे वन पीस नहीं पहनना, मैं मॉल से जाऊँगी और मैं सूट लूँगी। तो भाई ए लाइन सूट लो, उसको ट्राउज़र के साथ सिलवाओ, पैंट के साथ सिलवाओ, उनको पहनो जो लड़कियाँ पहनती हैं, जो कि ट्रेडिशनल है, जो अच्छा भी लगता है। क्या ये झबला सा पहने के, ये भी इतना ढीला ढाला सा पहन कर बैठी हो, ले आइए तुम्हारी बहन दिलवा कर, लेकिन एक दिन कभी नहीं है ये भी। कम से कम ऐसा तो होना चाहिए जो पहना हुआ जचे, नया सा भी नहीं लग रहा है। ये अभी तो लेटेस्ट दिलवा के लेकर आई है, फर्स्ट टाइम इसने पहना होगा, लेकिन नहीं, फिर भी इतने बड़े बड़े झोला छाप, इतना बड़े बड़े झबले उसको दिलवा कर ले आती है। बेसिकली वो ये बताना चाह रही है कि इस बार कपड़ा लेकर मत सिलवाना मेरे लिए वन पीस, मुझे रेडीमेड लेना है। मतलब वो, वो पक चुकी है वो वन पीस, मतलब वो जो गाउन टाइप का सिलवा देते हैं ना, इसका और सारा का, वो जो हमेशा इसकी भाभी और ये खुद कपड़ा लेके उसको सिलवा के दे देती है नीचे तक की मैक्सी, वो ऐसे लगता है लिटरली कि इसने मैक्सी ही पहनी हुई है। और यहाँ बैठ के पिज़्ज़ा जो है वो भाभी को शेड कर रही है, क्योंकि अब तक इसकी ड्रेसेस जो है वो भाभी ही तो बनवाती थी। कपड़ा लेके वन पीस सिलवाना, भाई चालू तो अब दिलवाने लगी, लेकिन इससे पहले बचपन से लेके अब तक तो ये सारे काम भाभी ने किए हैं। लेकिन यहाँ दोनों चालू और ये दोनों मिलकर भाभी को शेड करने की कोशिश कर रही हैं। और ये पॉइंट हमारी एक subscriber ने हमें डीएम करके बताया, तो थैंक यू सो मच। कल है छुट्टी और हम इसके साथ ये बात कर रहे हैं कि हम ये थीम करें या ना करें, क्योंकि इसकी छुट्टी है तो इसलिए हम ये तैयारी कर रहे हैं। ओ माई गॉड, अब जो है प्लानिंग जो है सिर्फ इसके साथ हो रही है। अब भाई भाभी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, घर की सबसे बड़ी है जिसके साथ बैठ के ये प्लानिंग कर रही है। अरे भाई प्लानिंग कर रही है तो तुम्हारे तो सास ससुर भी आ गए हैं यहाँ पे, उनके साथ बैठकर प्लानिंग करो, उनसे पूछो, अच्छी बुरी चीज़ उनके भी जायज़ा लो, उनके मन की बात भी लो। क्या हम कलर थीम रखें, क्या सब लोग पहनेंगे? हाँ भाई क्यों नहीं पहनेंगे, ये सब लोग तुम लोग डिसाइड करो। मैं तो कह दूंगा अपनी मम्मी पापा से कि जो हमने कहा है वही करना पड़ेगा आपको। ये टोन था इसका। जो मेरा काम है वो मैं कर लूँगा, जो तुम्हारा काम है वो तुम डिसाइड करना है, पर ऐसा मत कर लेना कि केस लगो तुम। <laughs> वो समझ रहा है कि ये दोनों बहनें कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर कर सकती है कि ये केस बना देंगे अपने आप को। <laughs> अब बेचारी जो है वो देख रही हैं, उनकी अम्मा समझा रही हैं और फुकसाना बाजी जो है वो खड़े होके देख रही हैं। अब भाई कैसे दिन आ गए हैं कि अब ये सब करना देखना पड़ रहा है। मतलब वो एक मिनट में झटपट ये सारी चीज़ें कर कर बना कर रख देती, पर नहीं, मैडम को नाटक करना है। और क्या कैप्शन डालेगा, लर्निंग करेला रेसिपी। ओ my God. और उसको बीच बीच में बना रही है, बाहर जा रही है, अपने चोचलेबाजी दिखा रही है। हद है भाई, मतलब इतनी भी बच्ची नहीं हो कि, कि तुम किसी से पूछ कर वो एग्जैक्टली ना बना पाओ। मसाले, बेसिक मसालों के इतने अंदाजे तो होते हैं कि क्या करना क्या नहीं होता। अब जैसे मेरी बेटी को बेसिक चीज़ें आ गई हैं तो मैं कोई भी चीज़ उससे अगर कहती हूँ ना तो मैं उसको जस्ट रेसिपी बताती हूँ और वो बिना देखे उस रेसिपी को वैसे ही बना भी देती है, क्योंकि बेसिक मसालों की कितने कौन से मसाले क्या डालने हैं, किसके बाद क्या डालना है, वो सब बताना होता है, वो उसको वो अंदाजे हो चुके हैं। लेकिन ये तो भाई गई गुजरी है, पिज़्ज़ा से भी गई गुजरी है ये। अब तो मेरे ख्याल से फारा भी थोड़ा बहुत तो बना ही लेती होगी। और वो लड़की है देखो छोटी सी, इसके मामू की बेटी जो है वो कौन है, क्या नाम है उसका, सहर, वो अपना खाना खुद बनाती थी, लेकिन अब उसको भी दिन लगा के आ गई है, ये ब्रेड जैम लेकर जा रही है वो भी अब, वरना वो बोल रही थी कि मैं अपना खाना खुद बनाती हूँ और खुद पैक कर कर लेकर जाती थी। अभी वो कह रही है कि करेले को पहले प्याज के साथ तल लो, तो कह रही है और मसाले, तो वो कह रही है अभी कोई मसाले वसाले नहीं डालना, वो सब बाद में डालना, पहले इसको तल लो, टमाटर वमाटर डालने हैं। मतलब वो एक चीज़ समझा रही है तो पहले उसको समझ तो ले, बुद्धि इतनी ख़राब है, कह रही है हाँ बस पहले इतनी चीज़ बताइए, पहले इतना कर लेते हैं उसके बाद पूछ लेंगे।
ओ my God, इतनी मंदबुद्धि हो क्या? वो रेसिपी तुम्हें बताएंगी हो तुम्हारे दिमाग से निकल जाएगा, तुम उसको याद भी नहीं कर पाओगी। रियली इतनी मंदबुद्धि हो। अब क्योंकि फनी जो है वो रिकॉर्ड कर रहा है और जैसे ही अम्मा दरवाजे के पास पहुंची है कहती है वो दे दो ना कढ़ाई, मतलब हुक्म चलाना शुरू। और फिर जीभ बाहर निकाल के सोचा और अम्मा खड़ी हुई है वहाँ पे, मतलब इतनी शर्म लिहाज नहीं है इसको कि वहाँ फुकसाना बाजी भी खड़ी हुई हैं। मगर ये महारानी जी अब अगर कोई चीज़ सीखेंगी तो सब चीज़ इनके हाथ में दो और फिर डरते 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 उसमें मतलब जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डरते डरते डालेंगे। उसके लिए कहेंगे डर क्यों रही है, डालना ऐसे डालना, हाथ नहीं जलता। <laughs> मतलब कहने का यह है कि हद है भाई बचकानी हरकतों की। अरे बनाओ ना खाना बनाओ, हमें भूख लग रही है, पहले तुम अपना पेट भरने में लग रही हो। कहती मुदा में तुमने इतने आम खिलाए हैं कि आम की आदत डाल दी है कि हम खा ले। भाई ऐसे भी होता है कि मतलब आदमी जो है वो भूख के लिए तड़प रहा है, कहता है खाना जल्दी बनाओ, और जो बीवी है वो सीख रही है तो सीखने में तो पहले ही टाइम बर्बाद कर रही है, ऊपर से कहती है कि नहीं मैं बाद में सब्जी बनाऊंगी, मैं पहले आम खा लूँ। हद है भाई, ऐसे तो सिर्फ चालू ही कर सकती है। पिज़्ज़ा ने वो टेडी बियर दिखा दिया है जो आइस का बना हुआ था और हाथ पर रखा थोड़ी देर, पकड़ो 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 पकड़ो। ओह my God, कितनी एक व्लॉग में कितनी बचकानी हरकत करोगी भाई, कम करो कम थोड़ा सा। और ये ओवर एक्टिंग की दुकान तो बिल्कुल ही बंद कर दो, शोभा नहीं देता तुम पर चौंतीस पैंतीस साल की औरत होने के बावजूद। जो अम्मा ने तुम्हें रेसिपी बताई है समझ में आ गई है, गर्दन हिला हिला के कह रही हाँ अब इतनी समझ में आ गई जितनी अम्मा ने बताई है उतना पहले कर लेते हैं फिर अम्मा से पूछेंगे। <laughs> हद है भाई, मुझे कितनी हंसी आ रही थी वो देखकर कि क्या बचकानी हरकत कर रही है ये। मतलब तेल डाल रही है कढ़ाई में और उसमें भी आवाज़ लगा रखा है कुड़ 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 कुड़, जैसे पानी गिरने की आवाज़ होती है। भाई साहब क्या औरत है ये। कढ़ाई की हालत देखिए, उसमें नायलॉन का स्पैचुला चलाने की बजाय उसमें जो है स्टील का स्पैचुला चला चला के पूरा खुरच डाला। भाई सेहत के साथ कितना खिलवाड़ करती है, खुद की तो सेहत कर ही रखी है ख़राब, सबकी सेहत ख़राब करेगी ये। और उसके बावजूद भी करेले डालने के बाद भी स्टील का स्पैचुला ही यूज़ कर रही है। और फिर उसके बाद सास आ गई है तो भाई जो तुम यूज़ कर रही हो वो भी उसी को ही चलाएंगी। और फिर कहता है एक करेला बनाने के बनाने पर भी तीन तीन बार रेसिपी पूछ रही हो, मतलब किलस रहा है वो। आज तो भाई इसने भर भर के अपनी भड़ास निकाली है इस व्लॉग में, और वो भी अपनी मम्मी के सामने। सीख ले आज सब कुछ, जब तक मम्मी है यहाँ पे, भाई भर भर के उनने अपनी भड़ास निकाली है। कढ़ी भी सीखेंगे, अम्मा कढ़ी बहुत अच्छी बनाती हैं। भाई कब सीखेगी, कब कौन सी उम्र आएगी वो सीखने की, और अभी चौंतीस साल लगेंगे क्या? मतलब तहरी बना रही है तो उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल रही है कुकर में, तो उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डालने की वजह से जो भाप आ रही होगी ना उससे कह रही है जल तो नहीं जाएगा हाथ। अच्छा, कहता कहाँ से जल जाएगा, कहते इससे, मतलब वो पेस्ट डालने में इसको इतनी प्रॉब्लम हो रही है कि उसने उसका हाथ पकड़ के निचोड़ के उसमें डाला कि ले ऐसे डाल, हर चीज़ में डरती है। देखो भाई वो चावल बना रही है और इधर सब्जी बन रही है, तो दूसरी तरफ फुकसाना बाजी ने आटा भी फटाफट से गूंद लिया है। तो ये सिर्फ काम करने का नाटक करती है, बाकी का बेसिक सारे काम जो है वो फुकसाना बाजी अपने टाइम से निपटा लेती है, क्योंकि उनको इस चोचलेबाजी में पड़ना नहीं है, उनको पता है एट the and सारे काम मुझे ही निपटाने हैं। अच्छे बनाना, गीले गीले से मत बना देना। तो कहते हैं नहीं फ्रेंड्स आपको पता है ना मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, तो मैं अपनी तरफ से कोशिश करूँगी। फ्रेंड कोई भी एक्सपर्ट नहीं होता है, इंसान बना बना के सीखता है ना, तो अच्छे बनाना। हरकत में बरकत है, तो भाई तुम हरकत तो अच्छी करो तभी तो बरकत अच्छी होगी। फिर रोते भी रहते हो, फ्रेंड मेरा ये काम नहीं हुआ, फ्रेंड आज का दिन अच्छा नहीं था, फ्रेंड मैं आज का दिन कोई भी अच्छे काम नहीं हो पाए। तो फ्रेंड बन गया खाना, दिन भर मैंने आज खाना नहीं खाया, लगी है बहुत तेज भूख। तो भाई काय को टाइम वेस्ट कर रहा है, कैमरा उठा के क्यों घूम रहा है, सीधा खाने पे बैठ जाना, क्यों टाइम वेस्ट कर रहा है। लेकिन नहीं, तुझे व्लॉगिंग भी करनी है, पूरा चैनल ही टेक ओवर कर रखा है, इसलिए तो भर भर के गालियाँ सुन रहा है। लोग तेरे को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि क्यों तू चैनल पे आ रहा है, तुझे कौन देखना चाह रहा है, तुझे कोई नहीं देखना चाह रहा, हम तो चालू को देखते थे, चालू को व्लॉगिंग कराओ, क्या फ्रेंड फ्रेंड करके इरिटेट करने आ जाता है। भाई लिटरली नाइन्टी परसेंट कमेंट तो ऐसे थे कि तुझे कोई नहीं देखना चाहता और तू फ्रेंड फ्रेंड करके इरिटेट मत कर। तहरी में चार सीटी लगा दी है भैया, ज़्यादा सीटी लगा दी है, पता नहीं कैसे बनेंगे। फुकसाना बाजी कह रही है चार सीटी लगा दी है, अब हमें नहीं पता भैया कैसे बनेंगे। पापा भी आ गए हैं, जल्दी से खाना लगाओ, जल्दी से खाना। जैसे बच्चे होते हैं ना तड़पते हैं वो खाने के लिए, तो क्या दिन में तुम्हें चालू ने खाना नहीं दिया था, दिन में लंच नहीं किया था, या तुम इतने छोटे बच्चे हो रहे हो जैसे छोटे बच्चे दूध के लिए तड़पते हैं ऐसे तुम खाने के लिए तड़प रहे हो। हद है भाई तुम्हारे खाने पीने की, तो ये तुम्हारा पूरा खाना पीना ही नहीं हो पा रहा है। फ्रेंड इसने खाना क्या बना लिया, मुझसे कह दिया कि प्लेट तुम लगवाओ। <laughs> ओ my God, और अगर तुम इतना सा काम कर दोगे प्लेट लगाने का तो तुम्हें शर्म आ जाएगी। पर हाँ आज अपनी माँ है, आज तो तुम्हें पूरे भड़ास निकालने का मौका मिल रहा है, इसलिए नहीं कर रहे, नहीं तो घर में झाड़ू भी लगाते हो, बर्तन भी धो देते हो, चिक, और चिकन पिकन भी काट लेते हो, बैठ के स्लैब पे स्लैब पे सारे काम कर देते हो, सास को खाना बना के खिला देते हो, तब वो व्लॉगिंग में नहीं देखती है वो कि मेरा बेटा वहाँ पे क्या कर रहा है, तब तुम्हें शर्म नहीं आती। आज तुम्हें माँ बाप के सामने शर्म आ रही है प्लेट लगाते हुए। दिन भर में फ्रेंड खाना भी बनाऊँ, अब मैं प्लेट भी लगाऊँ। अब देखो उसने भी तुम्हें ताना मारना शुरू कर दिया है कि मैं कमाऊँ भी, मतलब उसका हिडन मैसेज देता मैं कमाऊँ भी, खाना भी बनाकर खिलाऊँ, प्लेटें भी लगाऊँ, तुम प्लेट नहीं लगा सकते। और इशारा करके प्लेट दिखा के कह रही है कि आप प्लेट नहीं लगा सकते थे, क्योंकि बोलने की तो इतनी हिम्मत है नहीं, उसकी माँ है, तो इशारा कर रही है उसको प्लेट लेकर हाथ में और इशारा करके उंगली से कह रही है देखो एक स्क्रीनशॉट लगाया है ना भैया, हम नहीं लगाएंगे प्लेट, तुम्हारा ही काम है इसलिए हमने नहीं किया है। मतलब वो पूरा बदला ले रहा है कि चल आज तो मुझे मौका मिला है, तू क्या कह लेगी, अब तो मेरी मम्मी है साथ में। तो फ्रेंड्स तहरी अच्छी बन गई है, अल्लाह का शुक्र है कि मुझे जो है ज़्यादा सुनने को नहीं मिला और मैंने मुझे शर्म नहीं आई कि मैंने अपनी सास को तहरी बना के खिला दी, यानी कि चावल, चावल तो जो कि मना किए जाते हैं, उनके जब टूथ में प्रॉब्लम होती है, दर्द होता है, तो सबसे पहले चावल, दूध और चबाने वाली चीज़ों को रोकते हैं, सेमी लिक्विड खाने के लिए बताते हैं। लेकिन हम तो हम हैं, हम क्या, हम तो बस वही खाना बनाएंगे जो सब खाएंगे, अलग से खाना क्यों बनाएं, इतनी मेहनत क्यों करें। चलिए तो भाई इसी के साथ हम भी पॉडकास्ट को एंड करते हैं। I hope आपको पसंद आया हो, ज़्यादा लंबा हो गया है it's okay, लेकिन क्योंकि सारे पॉइंट्स लेने थे। I hope आपको मज़ा आया होगा। प्लीज़ अपने कमेंट में अपने ओपिनियन मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।